आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ झटपट बनकर तैयार होने वाली, मतलब सिर्फ 20 मिनट में ये vrat ki thali, जो कि बहुत ही टेस्टी और बहुत मज़ेदार बनती है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे आलू टमाटर की सब्ज़ी। तो इसके लिए हमें ले लेना है यहाँ पे दो टमाटर और इन्हें अच्छे से वॉश कर लेंगे और फिर हम इन्हें रफली चॉप करेंगे। आपको फाइनली चॉप करने की कोई ज़रूरत नहीं है। टमाटर को अच्छे से चॉप करने के बाद में अब हम लेंगे दो कश्मीरी मिर्च साबुत वाली, इससे कलर सब्जी का बहुत अच्छा आएगा। अब डाल देंगे इसमें एक हरी मिर्च, जिससे कि ये हल्की सी तीखी भी हो जाए। अब हमें लेना है एक ग्राइंडिंग जार और ये सारे टमाटर और ये जो मिर्ची हमने डाली है वो इसमें डाल देंगे और इसे हमें अब पीस लेना है। ये हमारे टमाटर का पेस्ट है एकदम तैयार। तो ये देखिए, बस टमाटर के पेस्ट को बनाने के बाद में अब हमें लेना है एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे हम एक चम्मच ग्राउंडनट ऑयल, जो कि मूंगफली का तेल होता है जो व्रत में खाते हैं। तेल गर्म होने पे डालेंगे इसमें आधा चम्मच जीरा और जब जीरा हल्के से तड़क जाएगा तब हम डाल देंगे इसमें लौंग और अब डाल देंगे ये टमाटो की प्योरे और अब इसे अच्छे से हम एक बार मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच सेंधा नमक, या नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी ले सकते हैं। इसे करेंगे मिक्स और इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि इस तरीके से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है टमाटर से। ये हमारा टोमेटो प्योरे का मिक्सचर अच्छे से पक गया है। अब इसमें हम डालेंगे दो बॉइल्ड आलू और इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब हमें इसमें डालना है पानी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि सब्ज़ी में कितनी ग्रेवी रखनी है वो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें तय कर सकते हैं। इसे करेंगे एक बार मिक्स और अब हम इसे ढककर पकाएंगे करीबन 10 मिनट के लिए। जब तक सब्ज़ी पक रही है हम कर लेते हैं बाकी दूसरी चीज़ों की तैयारी। तो हम बनाएंगे यहाँ लौकी का Raita. उसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है 250 ग्राम लौकी, क्योंकि कट करके ले रही हूँ तो कटने के बाद में ये 250 ग्राम है। इसे हमें इस तरीके से छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है और काटने के बाद में अब हम इसे अच्छे से कर लेंगे वॉश और अब लेंगे कुकर और ये सारी लौकी हम इसमें डाल देंगे। इसमें डालना है पानी, तो यहाँ हमने वन फोर्थ कप पानी यूज़ किया है। इस टाइम पर पानी हम इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे, जो कि हम इस लौकी को कर रहे हैं बॉयल, तो इसलिए इसमें इतना ही पानी बस बहुत है। अब हम इसे ढक करके इसमें सिर्फ दो से तीन विसल आने तक इसे पका लेंगे। लौकी को हम चढ़ा देते हैं गैस पर। नेक्स्ट हम कर लेते हैं दूसरी चीज़ों की प्रिपरेशन। तो अब हम बनाएंगे हरी चटनी, जिसके लिए लेना है हमें एक ग्राइंडिंग जार और अब उसमें डाल देंगे हम फ्रेश हरी धनिया के पत्ते और अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच सेंधा नमक, या नमक आप अपने स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं। अब हम लेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे कि यहाँ पे मैंने ग्रेट कर लिया है, एक हरी मिर्च, हल्का सा इसको तीखापन देने के लिए, एक छोटा चम्मच जीरा और अब इसे हमें थोड़ा सा पानी डालकर पीस लेना है। तो ये हमारी बहुत ही चटपटी मज़ेदार सी हरी चटनी बनकर है रेडी। इसे रखेंगे साइड में। इसको बनाते टाइम इतना हो गया था कि अब हमारी सब्ज़ी भी ऑलमोस्ट बनकर है रेडी। तो एक बार देख लेते हैं। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी, इससे ज़्यादा ग्रेवी मुझे नहीं चाहिए सब्ज़ी में। तो ये मेरे अकॉर्डिंग बन चुकी है। अगर आप इससे ज़्यादा इसको गाढ़ा करना चाहते हैं तो एक से दो मिनट इसको और पका सकते हैं। अब डालेंगे इसमें फ्रेश धनिया के पत्ते, इसे करेंगे एक बार मिक्स और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे रखेंगे साइड में। अब हम चलते हैं नेक्स्ट डिश की तरफ। तो हमारी जो लौकी है वो भी अच्छे से बॉईल हो चुकी है। अब हम उसे लेंगे एक बोल में और उसे इस तरीके से हम मैश कर लेंगे। लौकी को मैश करने के बाद में अब हमें लेना है यहाँ पे एक कप से थोड़ा सा कम दही और अब हमें इसे विस्क कर लेना है। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच सेंधा नमक, या नमक आप अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच रोस्टेड ज़ीरा पाउडर। ये मैंने घर पर ही रोस्ट किया और इसे हल्का सा मैंने ज़्यादा ब्राउन कर दिया। इससे क्या होगा कि जो रायता हम बना रहे हैं इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। तो आप भी जिस टाइम पर ये डालिएगा ज़ीरे का पाउडर, इसको हल्का सा ज़्यादा ब्राउन कर लीजिएगा। अब डालेंगे तड़का, तो उसके लिए लेंगे एक चम्मच तेल। अब डाल देंगे उसमें जीरा और साथ में थोड़े से धनिया पत्ती। तो बस ये हमारा मज़ेदार सा रायता है बनकर रेडी। नेक्स्ट हम बनाएंगे, तैयारी करेंगे पराठे। तो उसके लिए हमें लेना है दो कप राजगिरे का आटा, या आप सिंघाड़े कूटू कोई भी आटा इसमें ले सकते हैं। चार उबले और अच्छे से ग्रेट किए हुए आलू। तो यहाँ पे मैंने दो कप आटा लिया है, इसलिए चार आलू लिए हैं। अगर आप एक कप ले रहे हैं तो दो आलू। जैसे जैसे आप आटा बढ़ाएंगे वैसे ही आलू की क्वांटिटी भी आपको बढ़ाना घटाना है। आधा चम्मच सेंधा नमक और थोड़े से हरी धनिया के पत्ते। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे जिससे कि आटा आलू में अच्छे से मिक्स हो जाए और इसमें हम पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे। किस टाइम पर और कितना पानी यूज़ करना है वो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से डो बिल्कुल अच्छे से बनने लगा है। जो एक्स्ट्रा थोड़ा सा बच रहा है ना, उसके लिए सिर्फ एक छोटा चम्मच पानी लगेगा बस। अब डालेंगे इसमें हम एक छोटा चम्मच तेल और इसे एक बार इस तरीके से हम और मिक्स कर लेंगे। तो बस ये हमारा आटा है बनकर अच्छे से रेडी, ये डो हो गया है रेडी। इसे रखेंगे साइड में जब तक हम कर लेते हैं अपने फ्रूट चाट की तैयारी। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने लिया एक एप्पल और एक बनाना। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी फ्रूट यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको खाना पसंद है। इसे हम एक बोल में डालेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से ड्राई रोस्ट किए हुए ये मूंगफली, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। डालेंगे थोड़े से नींबू का रस और आधा चम्मच नमक और और अब इसे हम कर लेंगे टॉस, जिससे कि ये सब अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये हमारी फ्रूट चाट है रेडी, इसे रखेंगे साइड में। और अब हमें बनाना है अपना पराठा, तो उसके लिए लेंगे चकले पर इस तरीके से थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे और लोई ले लेंगे आटे की। और ये बहुत अच्छे से बिना किसी झंझट के, बिना किसी टेंशन के बहुत अच्छे से बिल जाता है। बस ये है कि थोड़ा थोड़ा सा हमें इसमें ये सूखा आटा डालते रहना। अभी आप देखिए कितने अच्छे से मैं ये पूरा पराठा बना लूँगी, मुझे किसी कट, कटर की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ेगी। और आप भी अगर इसको बेलेंगे ना तो आप आराम से बेल लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, अगर जैसे मैंने बताया अगर आप उस तरीके से डो लगाते हैं तो। तो ये हमारा पराठा बनकर है रेडी। अब हम चलते हैं इसे सेकने। तो उसके लिए हमें लेना है एक तवा। जब तवा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब उस पर हम ये पराठा डाल देंगे और एक साइड से जब पकने लगेगा तो इस तरीके से हल्का हल्का सा ऊपर से फूला दिखने लगेगा। फ्लिप करेंगे, डालेंगे थोड़ा सा तेल दोनों साइड से और बस फ्लिप करते हुए इधर उधर से उलटते पलटते हुए हम बना लेंगे ये पराठा। बहुत टेस्टी लगता है। इसकी जगह पे आप सिंघाड़े का आटा या जो भी व्रत में आप खाते हैं ना वो आटा भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसी सेम प्रोसेस से हम ये सारे पराठे बना लेंगे। तो हमारी सारी डिशेस बनकर है रेडी। अब हम करते हैं प्लेटिंग। तो प्लेटिंग करने के लिए जो कि है व्रत, तो इसलिए हम यहाँ पे स्टील के बर्तनों का ही यूज़ कर रहे हैं। ये रखा सबसे पहले मैंने आलू टमाटर की सब्जी, लौकी का रायता, फ्रूट चाट और बहुत ही चटपटी मज़ेदार सी हरी चटनी और ये हमारे राजगिरे का पराठा। आप इस थाली को एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में भी ज़रूर शेयर करिएगा ताकि वो इस नवरात्र में व्रत में इस थाली को एंजॉय कर सकें। ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए कर लीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।